तो आज से कुछ दिन पहले हमने एक एक घंटे का क्लास लिया था और उसमें हमने पूरे ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में बात किया था, पूरे सोलर सिस्टम को मैंने पढ़ाया था और उसके बाद जो था नंबर आया था पृथ्वी का, और हमने बताया था कि एस्ट्रोनॉमी वो बेसिक क्लास था। अभी से हम लोग geology स्टार्ट करते हैं, पृथ्वी विज्ञान को हम लोग स्टार्ट करते हैं। geology का अर्थ भी हमने आपको बताया था कि geology का अर्थ होता है भूविज्ञान, इसमें हम लोग अपने पृथ्वी के बारे में स्टडी करते हैं। पृथ्वी की उत्पत्ति होती है 4.6 बिलियन ईयर्स पहले, इसको आप याद कर लीजिएगा। और एक साइंटिस्ट आते हैं, खगोल शास्त्री आते हैं, उनका नाम है एडविन हबल। एडविन हबल का कथन यह है कि हमारी जो पृथ्वी है, ठीक है ना, ये पृथ्वी का निर्माण हुआ है गैसों के बादल से। अब गैसों के बादल जो था इसको नाम दिया उन्होंने निहारिका, कि मतलब गैसों का बादल है, गैसों के साथ साथ धूल कण था, क्योंकि ऐसा बताया जाता है कि सूर्य के सामने से, सूर्य से थोड़ा सा छोटा सा कोई पिंड उसके सामने से गुजरता है और सूर्य के ऊर्जा के साथ वो फुटकर चकनाचूर हो जाता है, तो धूल कण में बट जाता है, गैस में बट जाता है, ठीक है ना। अब यही गैसों को और धूल कणों के बादल टाइप के संरचना को एडविन हबल क्या बोलते हैं कि पृथ्वी की उत्पत्ति होती है निहारिका से, और इसे ही हम लोग बोलते हैं नेबुलर परिकल्पना, नेबुलर थ्योरी। सवाल पूछेगा निहारिका परिकल्पना किसने दिया है या इस नियम को किसने प्रतिपादित किया है, तो कौन किया है? एडविन हबल ने किया है। जैसा कि आप जानते हैं कि पूरे ब्रह्मांड में जो हाइड्रोजन गैस की परसेंटेज है, मीन्स पूरे ब्रह्मांड के स्ट्रक्चर में, पिछले क्लास में ही पढ़ाया हुआ है ना भाई, नया नहीं है कोई भी, उसमें पूरे जो हाइड्रोजन है वो है बाबू प्रतिशत क्या पाया जाता है, सिर्फ हाइड्रोजन गैस का परसेंटेज है। आप बस इतना समझिए कि हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के बारे में कुछ फैक्ट्स हैं, आप उसे जानिए। हाइड्रोजन, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन होता है एंड इससे जो ऊर्जा निकलता है ना, इसी ऊर्जा को बोलते हैं श्वेत प्रकाश। और ये श्वेत प्रकाश का आपका स्पेक्ट्रम हो सकता है। स्पेक्ट्रम कहने का मतलब विक्षेपण, श्वेत मतलब सात, सात रंगों में ये बट सकते हैं। तो सूर्य से जो ज़्यादा प्रकाश आता है वो प्रकाश आता है हाइड्रोजन कण का। और सूर्य के पास ऐसे भी देखिएगा, सूर्य के पास जो स्ट्रक्चर होता है, सूर्य का स्ट्रक्चर है क्या, वहाँ पे 98% सिर्फ हाइड्रोजन है और जो हीलियम है वो अप्रोक्स 2% है। हाइड्रोजन जो है H plus ये है 98% और जो हीलियम है ये है ओनली 2%। आप एक बात बताइए, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन नंबर 1 होता है, that means atomic number 1 होता है, इसका इलेक्ट्रॉन नंबर भी 1 होगा, प्रोटॉन नंबर भी 1 होगा। आप जानते हैं कि जिस तत्व का जितना इलेक्ट्रॉन संख्या उतना ही प्रोटॉन संख्या, उतना ही उसका परमाणु संख्या नाम दिया गया है। आप अगर सेल के बारे में पढ़े, बोर का मॉडल पढ़े होंगे केमिस्ट्री में, तो आपको एक चीज़ पता होगा कि हमारे पास जो कक्षक होते हैं वो होते हैं के एल एम एंड एन। और एंड सबसेल क्या हम लोग जानते हैं उपकक्षक कि S P D F. S का बाबू कैपेसिटी होता है ओनली दो इलेक्ट्रॉन रखने का, एंड पी का कैपेसिटी होता है छः इलेक्ट्रॉन रखने का, चार चार आगे बढ़ना है। डी का होता है दस एंड एफ का होता है चौदह। हमें केमिस्ट्री पूरा इंक्लूड नहीं करना है, लेकिन हम पृथ्वी की संरचना पढ़ रहे हैं, दैट मीन्स ये भी एक केमिस्ट्री ही है, क्योंकि हम लोग केमिस्ट्री में पढ़ते हैं कि दुनिया का कोई भी पिंड एटम से मिलकर बना है, मॉलिक्यूल से मिलकर बना है, तो उसी प्रकार से एक एक चीज़ के बारे में पढ़ना पड़ेगा geology विषय में। ये तो सभी इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, तो हाइड्रोजन के पास कितना इलेक्ट्रॉन है? ओनली एक इलेक्ट्रॉन है। एक बात बताइए कि आप अपने घर में हैं, अकेला व्यक्ति हैं, अगर कोई आप पे अटैक करने गया, मीन्स आपसे रिएक्शन करने गया, या तो आप उसे मार दोगे या तो आप मरा जाओगे, दो ही काम कर सकते हैं ना। एक रूम में एक इंसान है, अगर वो कोई उससे लड़ने आया, दैट मीन्स रिएक्शन करने आया, तो या तो वो मार देगा या तो वो मरा जाएगा। लेकिन बाबू बताइए, आगे नाथ ना पीछे पगहा, इसके पास एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो ये तो आगे रिएक्शन ही कर देगा, बोल देगा भैया जहां आपको ले जाना चाहिए, आप जहां हमें ले जाना चाहते हैं ले जाइए, कोई बात नहीं। लेकिन तलाश करता है कि कोई हमरे जतिया के कोई आ जाओ रे, मीन्स अगर H है तो कहता है कि कोई अगर एक H आ गया ना मेरे पास तो हम H2 बना लेंगे, यानी कि H2 बन गया, ये हीलियम ये हाइड्रोजन से क्या बन जाएगा, H2 बन जाएगा। इसी प्रोसेस को, हाइड्रोजन से हीलियम बनने के प्रोसेस को geology के लैंग्वेज में हम लोग बोलते हैं कि इसका संलयन हुआ है। क्या हुआ है? संलयन हुआ है। तो H2 बन गया, यानी कि इसका इलेक्ट्रॉन नंबर दो हो गया। और आप बढ़िया से जानते हैं कि जितना इलेक्ट्रॉन नंबर उतना ही प्रोटॉन नंबर किसी भी एलिमेंट्स का, एंड वही प्रोटॉन नंबर को क्या बोलते हैं हम लोग, परमाणु संख्या बोलते हैं। कोई दिक्कत नहीं। तो परमाणु संख्या इसका एक से हो गया दो, तो जब दो हो गया तो ये किस रूप में आ जाएगा, हीलियम रूप में आ जाएगा। एंड आप बढ़िया से जानते हैं ये भी कि हीलियम जो होता है अक्रिय गैस होता है। कौन सा गैस होता है? अक्रिय गैस। तो सौरमंडल में ओनली दो परसेंट ही अक्रिय गैस है एंड 98% अभी भी हाइड्रोजन है। एंड अपना H2 करने के चक्कर में ये दान करने के लिए H प्लस के रूप में एक किरण का प्रवाह करता है, उसी किरण को हम लोग वाइट रेज बोलते हैं, ठीक है ना। और इन्हीं वाइट रेज से स्पेक्ट्रम हो सकता है। अभी जो सूर्य का जो यहाँ पे रोशनी आ रहा है ये श्वेत प्रकाश है। ये पराबैंगनी किरण वो तो हम बताए हुए ना, कैथोड एनोड अगर इस टाइप से देखिएगा तो बहुत सारा चीज़ है, लेकिन आप याद रखिएगा श्वेत प्रकाश जब भी बनता है एच इलेक्ट्रॉन से ही बनता है, एक इलेक्ट्रॉन से ही बन सकता है क्या चीज़, श्वेत प्रकाश। और आज तक ये सिद्ध नहीं हो पाया कि एक इलेक्ट्रॉन से दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन का आज तक कोई भी रे नहीं निकला है। हम लोग किरण क्या पढ़ते हैं, तीन प्रकार के। अगर इलेक्ट्रॉन से निकल रहा है तो उसे हम कैथोड बोलेंगे, प्रोटॉन से निकल रहा है तो उसे एनोड बोलेंगे, हाइड्रोजन से सिर्फ निकलेगा मीन्स एक इलेक्ट्रॉन से, तो उसे हम लोग श्वेत प्रकाश यानी कि व्हाइट रेज बोलते हैं। आप लोग बोलिएगा चाचा जी ई काहेला पढ़ा रहे हैं, पता है रीजन क्या है? क्योंकि ब्रह्मांड में हाइड्रोजन है कितना, पचहत्तर प्रतिशत, और हम लोग हाइड्रोजन की बातें करते हैं। यानी कि जब हम पढ़ाए थे आप लोग के ब्रह्मांड, तो बताए थे कि बाबू ब्रह्मांड ना एक ऊर्जा है, बहुत चीजों का फॉर्मेशन होता है, ऊर्जा है तो फॉर्मेशन होने का रीजन समझना आप, क्योंकि एच अकेला है तो एच अन्य एच के तलाश में प्लस के रूप में रहता है, हमेशा डोनेटर के रूप में रहता है कि हम किसी को दान देंगे, किसी के साथ मेरा यौगिक बन जाएगा, गठबंधन बनाकर हम बना लेंगे। जैसे क्लोरीन आ गया एच सी एल बना देगा, अगर एच और ही मिल गया तो एच टू बना देगा, अणु बन जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार के चक्कर में हमेशा ऊर्जा देते रहते हैं। यहाँ तो कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। अब चलो आगे बात करते हैं। जब एडविन हबल ने कहा कि ये निहारिका जो है गैसों के बादल हैं, धूल कणों के बादल हैं, तो उस टाइम इस हाइड्रोजन से क्रिया करने के लिए एक तत्व नहीं आए थे, बहुत सारे एलिमेंट्स आए थे। एक चीज याद रखिएगा फिर, जो हमारा सन है, सन का स्ट्रक्चर तो हम बता दिए कि सूर्य का उत्पत्ति हुआ था पाँच बिलियन ईयर्स पहले, यानी कि पृथ्वियों से पहले, पृथ्वी का तो फोर पॉइंट सिक्स बिलियन ईयर्स पहले हुआ है। तो सूर्य का पहले, यानी कि सूर्य का स्थिति पहले से ही इतना है, अट्ठानवे परसेंट हाइड्रोजन है और दो परसेंट हीलियम है, आर्गन ऑर्गन भी है कुछ कुछ परसेंटेज, लेकिन हम लोग मोटा मोटी दो एलिमेंट्स के बारे में ज़्यादा जानते हैं। तो सूर्य जो है अपनी ऊर्जा अपनी औकात दिखेबे करेगा, चाहे अभी हमारे पृथ्वी पर कितना भी गर्मी क्यों ना पड़े, कुछ, कुछ भी क्यों ना हो, सन के पास जो ऊर्जा है वो निकल रहा है, रिलीज हो रहा है। सन के ऊर्जा का जो लपट होता है ना इस हाइड्रोजन का, ठीक है ना, लपट जो होता है अढ़ाई सौ किलोमीटर होता है। मीन्स अगर जहां पे मेरा कोचिंग सेंटर है मेराल में, मेराल से रांची जाएंगे तब अढ़ाई सौ किलोमीटर होता है, समझ गए, अढ़ाई सौ किलोमीटर इतना दूर तक सिर्फ लपट है इसका। तो समझो इस पॉइंट को, अगर वो किरण, और वो तो भाई कांस्टेंट है, वो तो ये नहीं देख रहा है आज हमारे पृथ्वी के पास वायुमंडल है, रक्षा सुरक्षा कवच है, लेकिन ये वायुमंडल तो विकसित अब ना हुआ है। जब स्टार्टिंग में जब पृथ्वी बना होगा तो क्या वायुमंडल होगा? नहीं होगा। तो वायुमंडल नहीं होगा तो सनलाइट डायरेक्ट धरती पर आता होगा। यानी कि आप कह सकते हैं कि आप अगर कपड़ा पहने हैं तब वो धूपवा बराबरे लगेगा, और कपड़ा नहीं पहने हैं तब वो धूपवा बराबरे लगेगा। तो धूपवा तो कांस्टेंट है, सूर्य का टेम्परेचर तो कांस्टेंट है। अभी मान लीजिए कि अभी दिन के बारह बज रहे हैं, तो अभी बारह बजे हम अगर ये टी शर्ट में जाएंगे बाहर में तब भी सेम धूप लगेगा, इसको खोल के जाएंगे तब भी सेम धूप लगेगा। अब डिपेंड ये करता है कि अगर हम इसको खोल कर जाएंगे तो गर्मी ज़्यादा लगेगा, जल जाएंगे, ब्लैक कोबरा बन जाएंगे, एंड इसे अगर पहन के जाते हैं तो थोड़ा सा राहत मिलेगा। यही हाल हुआ पृथ्वी के साथ एंड बाकी सभी ग्रहों के साथ, कि उनके साथ पृथ्वी पर इतना जैविक चीज़ों की उत्पत्ति कैसे हो गई, इतनी बायोटिक चीज़ें कैसे आ गई, लावा मैग्मा विकसित हुआ, सेल चट्टानी चट्टान, इतना दुनिया मिट्टी कैसे आ गया। बाकी कोई ग्रह पर पृथ्वी के तुलना में इतना चीज़ें नहीं है जितना पृथ्वी पर है। रीजन है क्योंकि पृथ्वी सूर्य के एकदम सटा हुआ भी नहीं है, बहुत दूर भी नहीं है, मीडियम दूरी पर है। एंड उल्का पिंडों से एंड क्षुद्र ग्रहों से इसको पूरी तरीके से सुरक्षा मिला हुआ है। न इसका शुक्र कुछ कोई बिगाड़ सकता है, न बुध कोई बिगाड़ सकता है, न मंगल कोई बिगाड़ सकता है। और हाँ, एस्ट्रॉयड अगर गिरबो करेंगे तो कहाँ गिर जाएंगे? उधर मंगल पे गिरते हैं, मंगल पे गिरेंगे। इधर हमारे यहाँ कोई नुकसान इधर हमारे पृथ्वी पे नहीं होगा। लेकिन ये श्वेत प्रकाश जो है ये तो लिमिट में आ रहा है ना, तो अभी वायुमंडल है, पहले तो वायुमंडल नहीं था। जब वायुमंडल नहीं था तब चीजों की उत्पत्ति यहाँ पे होना शुरू हो गया। धूल कण जो था, इन धूल कणों में जितने भी एलिमेंट्स थे, तत्व थे एक्स्ट्रा हाइड्रोजन के अलावा, चूंकि हाइड्रोजन तो कंफर्म होगा ही होगा ना, क्योंकि यहाँ पे ये कितना है 75% पूरे ब्रह्मांड में, तो पृथ्वी पर भी तो कुछ अंश आया होगा। आज भी तो हाइड्रोजन है। क्या पृथ्वी पर कार्बनिक पदार्थ आज नहीं है? क्या कार्बन से बनी हुई चीज नहीं है? हम सभी जानवर, हम भी जानवर, आप भी जानवर, प्लांट, ये सभी कार्बनिक यौगिक हैं, इन सभी में कार्बन है। डीप में आगे बात कर लेते हैं कभी। एलिमेंट्स जो धूल कण में थे वे एलिमेंट्स थे बाबू ऑक्सीजन। वो उस धूल कण में क्या थे? ऑक्सीजन। उस धूल कण में थे सिलिकॉन, उस धूल कण में थे एल्यूमिनियम, उस धूल कण में थे फेरस, उस धूल कण में थे कैल्शियम, उस धूल कण में थे सोडियम, उस धूल कण में थे पोटेशियम और उस धूल कण में थे मैग्नीशियम। टोटल एलिमेंट्स का नंबर कितना है? 4 और 4 इक्वल टू 8। टोटल पूरे पृथ्वी पर हमारा, जिससे इस भूपर्पट्टी का निर्माण हुआ है, भूपर्पट्टी को क्रस्ट बोलते हैं, जिसका इस भूपर्पट्टी पर इसका निर्माण हुआ है, टोटल 8 तत्वों से हुआ है। टोटल कितने तत्वों से हुआ है? 8 तत्वों से। अब एक और बात बढ़िया से पकड़िएगा जनाब, कि ये आठों तत्व जब एक साथ मिलेंगे और सूर्य का टेम्परेचर मिलेगा, हाइड्रोजन का कुछ परसेंटेज आएगा, तो क्या बनेगा? उससे बनता है आपका मैग्मा। अभी हमने बात कर दिया, ये मैग्मा जो बनता है 8 प्रकार के खनिजों से मिल, मिलकर बनता है। सूर्य का टेम्परेचर कांस्टेंट होना चाहिए। आप पढ़े हैं पदार्थ, पदार्थ की स्टडी को ही तो हम लोग रसायन बोलते हैं। रसायन में दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? दो होता है। एक होता है बाबू इनऑर्गेनिक और एक होता है ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक वाले को बोलते हैं कार्बनिक, जो कि नमवे से पता चल रहा है कि चाचा जी हमें कार्बन होगा, हाइड्रोजन हो जाएगा, ऑक्सीजन वहाँ होगा। भैया कार्बन की पत्नी है असली वाली हाइड्रोजन, जो अरेंज मैरिज से पत्नी बनी है हाइड्रोजन है, ट्रिक है। और कार्बन का एक लव मैरिज वाली पत्नी है ऑक्सीजन। तो कार्बन किसके साथ ज़्यादा यौगिक बनाएगा चाचा जी, हाइड्रोजन के साथ कि ऑक्सीजन के साथ? तो ऑक्सीजन के साथ। इसीलिए बताया जाता है कि संसार में सबसे पहला बार जब आ, वायुमंडल डेवलप हुआ था तो वो वायुमंडल ऑक्सीजन नहीं था, नाइट्रोजन नहीं था, सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड था। क्यों? क्योंकि यहाँ पर चाचा जी ऑक्सीजन था पहले से निहारिका में, ठीक है। और कार्बन कहीं से थोड़ा सा भेंट हो गया, बवाल मचा कर रख देता है। कार्बन इतना रिएक्टेबल अभी तक तो कोई तत्व ही नहीं है। आगे बात करते हैं इनऑर्गेनिक में क्या पढ़ना होता है। यही सब तो पढ़ना होता है कार्बन वार्बन के छोड़ के।
ठीक है ना। कार्बन को छोड़कर ऑल एलिमेंट्स पढ़ना है, इन तीनों को छोड़कर। हाँ, लेकिन का-, कार्बनिक में हमें उसे भी पढ़ना होता है जिसके साथ साथ कार्बन संबंध बना सकता है, ठीक है ना। तो ये अलग केमिस्ट्री है, ये अलग है। तो समझिए इनऑर्गेनिक जितने भी होते हैं, बात समझिएगा यहाँ पे, इनऑर्गेनिक यानी कि अकार्बनिक जितने भी होते हैं, आप लोग टेंथ में भी पढ़े होंगे कि उसे हम लोग खनिज कहते हैं, यानी कि मिनरल्स कहते हैं। खनिज क्या होता है? पृथ्वी पर पाए जाने वाले सभी अकार्बनिक पदार्थों को क्या कहा जाता है चचा जी? खनिज कहते हैं। कोई दिक्कत नहीं ना है, आप लोग चचा जी नहीं है मेरे, बट फिर भी हम चचा जी जैसे आपको मान रहे हैं यहाँ पे। अब बात समझिए, यही चीज़ हम बताने की आपको कोशिश कर रहे हैं। नोट ऐसे नहीं करना है, नोट जब करना होगा तो हम आपको खुद ब खुद बता देंगे यहाँ पे। अगर आपको सौरमंडल का कॉन्सेप्ट समझना है तो आप ऐसे समझ सकते हैं थोड़ा सा कि भाई अगर कोई एटम है, कोई भी एटम है, तो उसका बीच में जो नाभिक होता है न्यूक्लियस, इसमें प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन होता है। इलेक्ट्रॉन तो चक्कर लगाते हैं, इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं? चक्कर लगाते रहते हैं। इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं? चक्कर लगाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सेम उसी प्रकार से न्यूक्लियस के रूप में काम कर रहा है मेरा सूर्य, सन, और जितने भी ग्रह हैं इसके चारों, इसके चारों ओर क्या करते हैं? चक्कर लगाते हैं। उसी में से हम लोग भी आते हैं, हम अनियो सूर्य चचा के चक्कर लगा रहे हैं, ठीक है, पीछे पीछे सूर्य के पीछे पीछे दौड़ रहे हैं। भैया आपको कोई दिक्कत नहीं होने देंगे, आपको हम एनएसजी का, एसपीजी का पूरा सेफ्टी दे रहे हैं, सुरक्षा दे रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आपको होगा। अब आप समझो सीधे मैग्मा, ये सभी तत्वों का हो गया योग और साथ साथ मिल गया सूर्य से ऊर्जा। अब यही ऊर्जा ले लेकर इस पृथ्वी का होने लगा फॉर्मेशन। क्या होने लगा? फॉर्मेशन, यानी कि निर्माण होने लगा। एक्चुअल में मैग्मा क्या है? यह एक तरल प्लाज्मिक पदार्थ होता है। इसकी अगर अवस्था की बात करें तो अभी जस्ट आपके सामने हमने लिखा, इसकी अवस्था क्या है जी? प्लाज्मा अवस्था है। आप ऐसा समझो कि जैसे एक गुड़ का पाग होता है, उसको गुड़ का पाग समझ रहे हैं आप लोग देहाती भाषा में, ऐसे समझो गुड़ को पानी में डालिए और उसको खौलाइए, बॉयल कीजिए, पाग बन जाता है। वो वाष्पीकृत नहीं होगा, वो गुड़ का पाग बन जाता है, फिर लास्ट में जलेगा, मतलब वो स्टेट उसका प्लाज्मिक बन जाता है। इसका जो रंग होता है वो रंग होता है लाल तथा पीला। अब इसका जो तापमान होता है, तापमान किसका? एक मैग्मा का, तो इसे नोट करते चलेगा एक एक पॉइंट में। जो तापमान होता है वो होता है 1000 से लेकर 1200 डिग्री सेल्सियस तक। सूर्य का टेम्परेचर कितना था? 12000 डिग्री सेल्सियस सूर्य के बीच में, केंद्र में। और सूर्य के ऊपरी सतह को क्या बोलते हैं? कमेंट सेक्शन पड़ा हुआ है, बताइए। सूर्य के ऊपरी सतह को हम लोग बोलते हैं कोरोना, और उस कोरोना जो सतह है उस सतह का टेम्परेचर होता है बाबू 6000 डिग्री सेल्सियस। आपको हम बताते हैं पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे होती है। अगर बाबू मैग्मा आपके सामने है, मैया लोग भी आप लोग बढ़िया से सुनिएगा, मैया मीन्स रिस्पेक्टेड गर्ल्स, ये मैग्मा आने वाले समय में मान लो कि ठंडा हो गया। ठंडा होने का पता है रीजन क्या है, बता दें? पृथ्वी पर जल का डेवलपमेंट कैसे हुआ बता दें? देखिए अभी हमने पढ़ा था कि यहाँ पर भूपर्पटी में ऑक्सीजन भी होता है, ठीक है। हमने पढ़ा कि ब्रह्मांड में एच टू कितना परसेंट है, पचहत्तर परसेंट है। तो न जी, एच और ओ मिलता है तो क्या बनता है, एच टू ओ बनता है। तो पृथ्वी पर पानी का होना तो बहुत बड़का बात तो नहीं है, क्योंकि पृथ्वी पर जो निहारिका या जो धूलकण हुआ उस धूलकण में ऑक्सीजन की मात्रा था, पूरे ब्रह्मांड में पचहत्तर परसेंट है ही है, तो आएगा तो पानी बन जाएगा। और एक बार पानी बनना शुरू हो गया तो फिर क्या करना है, वेपरेशन, फिर से वही चीज़, ठंडा होना गर्म होना, पानी ही पानी हो जाएगा। ये प्रोसेस करोड़ों साल के बाद हो रहा है। अगर हम बोल रहे हैं कि कुछ टाइम बाद, कुछ टाइम मतलब कुछ सौ करोड़ साल बाद हम बोल रहे हैं ऐसे, ठीक है ना, इतना हल्के में इसको मत लीजिएगा। जब हम बोल रहे हैं पाँच, देखो चार पॉइंट छः बिलियन ईयर्स पहले, समझ रहे हो, बिलियन ईयर्स बात है, ठीक है, बहुत ज़्यादा। तो पानी और ऑक्सीजन जहाँ पे मिल गया वहाँ पर आग लहरना बहुत बड़ी बात नहीं हो जाती है। कार्बनिक पदार्थ मिला तो कार्बन डाइऑक्साइड मिलकर उसको बुझाइयो देगा, लेकिन यहाँ पे दोनों में से कोई भी पूर्ण तरीके से अवेलेबल नहीं थे। इसलिए सबसे पहले यहाँ पे अगर कोई पूछेगा कि सबसे पहले सर स्थल मंडल आया होगा कि जल मंडल आया होगा, तो पहला जवाब आपका यही होगा कि सबसे पहले जल मंडल आया होगा। अब बताते हैं कैसे, इसका एक फैक्ट्स नहीं है, बहुत सारे फैक्ट्स हैं। जब आप लोग क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिजम्स पढ़ते हैं, क्लास इलेवेंथ में पढ़े हो जीवों का वर्गीकरण, बायो वाले स्टूडेंट्स, तो उसमें आप लोग सबसे पहले पढ़ोगे Monera, Protista, Fungi, Animalia, Plantae या प्लांटी एंड एनिमेलिया, ऐसे पढ़े होंगे, ठीक है। तो जो पहला बार में था ना वो इक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, मतलब जलीय पौधे हो सकते हैं, जंतु हो सकते हैं। तुरंत स्थल मंडल पे जंतुओं का उत्पत्ति नहीं हुआ है, जंतुओं की पहली उत्पत्ति कहाँ हुई है, जलमंडल में। तो इससे भी पहला कॉन्सेप्ट से स्पष्ट होता है कि कोई भी जंतु जो है वे उत्पन्न हुए कहाँ पे, जलमंडल में। दूसरी कॉन्सेप्ट, पृथ्वी पर ऐसा ही हुआ कि सबसे पहले कौन आया, जलमंडल। हाइड्रोजन ये पचहत्तर परसेंट जो, जो ब्रह्मांड में है, ठीक है ना, और गैसों का बादल था, तो गैसों का बादल था तो क्या हाइड्रोजन का परसेंटेज नहीं होगा? और उस धूल कण में जो आठ प्रकार के एलिमेंट्स बताए, क्या उसमें ऑक्सीजन नहीं था? था। तो वो सब मिलकर क्या बना दिया, एच टू ओ। तो पृथ्वी पर सबसे पहले जो डेवलप हुआ वो हुआ एच टू ओ का। इसके बाद जो डेवलप हो रहा है वो हो रहा है मैग्मा का। और मैग्मा का कैसे डेवलपमेंट हुआ, ये सभी पदार्थ मिलकर, आठों मिलकर सूर्य के कांस्टेंट टेम्परेचर के साथ मिलकर ये क्या क्या बना देते हैं, मैग्मा। और मैग्मा को अगर आप देखोगे तो एक प्रकार का ये भी खनिज है, क्योंकि इसमें कार्बन की मात्रा नहीं है, और जिसमें कार्बन की मात्रा नहीं होती है उसे सभी को हम लोग क्या बोल देते हैं, खनिज बोल देते हैं। कोई समस्या है क्या? कोई दर्द, दुख, तकलीफ, कोई नुकसान नहीं ना है। अब आते हैं आगे, अगर जो मैग्मा है मैग्मा ठंडा हो रहा है, मीन्स ये ठंडा, ठंडा में ऐसा नहीं कि टेम्परेचर का उसका जो है वो जीरो हो जाएगा, ऐसा इतना भी ठंडा नहीं होगा, लेकिन मैग्मा जैसे ही उसकी अवस्था ठंडक की ओर बढ़ेगी वो बाबू बन जाएगा लावा। जो मैग्मा है ये भी कॉन्सेप्ट क्लियर एंड लावा का भी कॉन्सेप्ट क्लियर। मैग्मा को ठंडा कीजिए, क्या बनेगा? लावा। और ये लावा का जो अवस्था होता है ना, थोड़ा सा इसकी अवस्था के बारे में हम लोग क्या बात किए कि ये प्लाज्मा अवस्था में होता है और ये लावा जो होता है ठोस अवस्था में आ जाता है। अब देखिए लावा का टेम्परेचर बहुत कम हो जाता है, बहुत कम, और इससे धुआं फेंकता है, धुआं। आपको एक वीडियो प्ले करना चाहेंगे, बगल में आप देख सकते हैं, देखो कैसे खोल रहा है यहाँ पे plasma and plasma means magma, और कैसे यहाँ पे लावा, लावा का स्ट्रक्चर देखो, black colour and yellow red colour दोनों आपको इसमें दिख रहा होगा, कुछ धुआं भी दिख रहा होगा। ये आज भी ये पाए जाते हैं, आज भी ये पाए जाते हैं। जब वोल्केनो हम लोग पढ़ते हैं ना इलेवेंथ क्लास में, तो वहाँ पे ये आज भी इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग क्या करते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं। देखो कैसे इसमें ब्लैक कलर पूरा और रेड कलर कैसे खोल रहा है, और इसे ड्रोन शॉट लिया जाता है। और जितने भी जो जियोलॉजिस्ट होते हैं और जितने भी इंजीनियर होते हैं वे सभी इसके बारे में स्टडी करते हैं। कॉन्सेप्ट क्लियर? तो देखो ये है, इसी प्रकार की अवस्था रही होगी जब पूरे पृथ्वी का निर्माण हो रहा होगा तब, ठीक है। चलिए, तो लावा जो हो गया है ठोस स्टेट में हो गया, और लावा का जब ठोस हो जाना होता है तो ठोस में इसका कलर जो होता है वो रंग जो होता है ना वो काला बन जाता है। कैसा बन जाता है? काला बन जाता है। लावा का कलर कैसा हो जाएगा? काला हो जाएगा। और मैग्मा का कलर कैसा था बाबू? तो ये था लाल और पीला। कोई समस्या है क्या? मैग्मा का ठंडा होने की प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम लोग? प्रोसेस होने के बाद क्या बन जाता है यहाँ पे? लावा। एंड मैग्मा ठंडा हुआ, लावा, लावा का रंग काला, मैग्मा का रंग लाल एवं पीला हो जाता है। कोई समस्या है? नहीं। अब जो ये लावा रहेंगे ना, यही निर्माण करते हैं चट्टान का, क्योंकि जब इनका टेम्परेचर पूरी तरीके से जीरो हो जाएगा, इतना ठंडा हो जाएंगे कि इनका टेम्परेचर पूरी तरीके से जब जीरो हो जाएगा तो क्या इसे चट्टान नहीं बोलेंगे? क्या इसका संरचना क्रिस्टलीय नहीं हो जाएगा? क्या इसका संरचना में जो ठोस का जो रियल स्ट्रक्चर होता है क्या वैसा नहीं बन जाएगा? क्या बीच में आग भरा रहेगा? नहीं रहेगा, संरचना बन जाएगा। ठीक है, संरचना बनने के बाद इसमें खनिज पाया जाएगा कि नहीं पाया जाएगा? चट्टान में अवश्य पाया जाएगा। तो चट्टानों में क्या होते हैं चाचा जी? खनिज होते हैं। कोई अगर आपसे पूछे कि भाई चट्टान, अच्छा चलो इसमें बात कर लेते हैं, इसमें कौन कौन सा तत्व था? तो इसमें था सिलिकॉन, इसमें था फेरस, इसमें था एल्यूमिनियम, इसमें था अभी मैग्नीशियम, इसमें था पोटेशियम, सोडियम भी पाया जाता है और कैल्शियम भी पाया जाता है। देखो तत्वों की संख्या कितनी हो गई, आठ हो गई। तो कितना, one two three four five six seven eight, ये आठ तत्व मिलकर बाबू जब लावा बना, मैग्मा बना, इन्हीं आठों से मिल मिलकर, तो क्या चट्टान जो बन रहा है इस प्रोसेस के बाद, तो क्या इन चट्टानों में ये आठों तत्व नहीं पाए जाएंगे? अवश्य पाए जाएंगे। क्या इस चट्टान में कार्बन की मात्रा होगा? नहीं होगा, कार्बन चट्टान में नहीं आ सकता है। देखिए कार्बन का मात्रा यहाँ नहीं था क्योंकि यहाँ हाइड्रोजन आया था ना, हाइड्रोजन आया था, कार्बन तो बाद में आया। जब कार्बन आया तो भाई कार्बन उत्पात मचा कर रख देता है किसी भी तत्व के साथ, बहुत खतरनाक होता है। अब कार्बन जब उत्पात मचा देगा तो भाई किसी भी जीव का, ऑर्गेनिज्म का उत्पत्ति करने लगेगा, इसीलिए ऑर्गेनिक चीज़ें का इतना निर्माण हो गया, ठीक है ना। ऑर्गेनिक में समझो ना जी, ऐसे ही क्या पढ़ते हैं, जीवों के बना हुआ, जीव जैसे हम हम कार्बन से बने हुए हैं, कोई प्लांट कार्बन का बना हुआ है, उसका जो अवशेष बचेगा उसको जीवाश्म कहते हैं, ठीक है। तो उसमें कार्बन की मात्रा है। अरे भैया कोयला, कोयला जीवाश्म है ना, कोयला का सूत्र क्या होता है, सी, यानी कि कार्बन। लेकिन क्या पानी का सूत्र होता है? लकड़ी, कार्बन, दुनिया का संसार का जितना भी सजीव है, लिविंग थिंग, सभी किसी से मेडअप हुए हुए हैं, कार्बन से। लेकिन चट्टान नहीं, चट्टान में कौन सा जीव है, ये तो लावा मैग्मा से बना हुआ है। कॉन्सेप्ट क्लियर। चलिए कार्बन नहीं होगा, ऑक्सीजन होगा ना, यस सर होगा। सिलिकॉन होगा, यस सर होगा। फेरस होगा, यस सर होगा। Aluminium, yes sir. Magnesium, yes sir. Potassium and sodium, yes sir, ये सब होंगे। एंड कैल्शियम ये भी होगा। इसीलिए इस ये चट्टानवा भैया इतना कठोर होता है। चट्टान अब सॉलिड स्टेट जान जाओ, चट्टान का संरचना सॉलिड स्टेट हो गया। आप लोग पढ़े हैं पदार्थ की तीन अवस्था मेनली केमिस्ट्री में, ठोस, द्रव, गैस। पृथ्वी पर जल का भी निर्माण हो गया इस तरीके से। देखिए एक टॉपिक है उसका नाम है जियोलॉजिकल टाइम स्केल, उसमें अप्रोक्स हम लोग तीन से चार घंटे तक स्टडी करेंगे एक ही वीडियोज में, एक ही क्लास में, और उसमें पूरा हम आपको एक्सप्लेन करके ये सिद्ध कर देंगे कि पानी सबसे पहले कैसे आया, जीवों की उत्पत्ति कैसे हुई। जियोलॉजिकल टाइम स्केल नाम है उसका। पृथ्वी का 460 करोड़ जो एज है ना, ये पूरा हम लोग फाइनल करेंगे। तो ये है बाबू भूपर्पट्टी। जब भी हम अलग हो रहे हैं आप इसे on the spot presence of mind के साथ नोट कीजिए। देखिए पढ़ने का एक सिंपल सा फॉर्मूला है कि हम ये नहीं कहेंगे आपको कि भैया हम आपको पीडीएफ दे देंगे, हम ये नहीं कहेंगे आपको कि इसे बाद में लिख लेना, नहीं, पढ़ा रहे हैं समझो, पहले ओपनली माइंड करके सत्तर परसेंट जो पढ़ा रहे हैं उस थ्योरी का यहाँ पर ही क्लियरिफाई कर लीजिए एंड वीडियो को एक बार टू एक्स स्पीड में करके स्पीड में देख लीजिएगा, फट से रिवीजन हो जाएगा। एंड सभी पार्टनर्स, सभी दोस्तों को बता दीजिएगा कि भैया geology क्लास अब शुरू हो चुका है। महाभोकाल गर्मी की वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो चुका था, खुद मेरा तबीयत भी खराब हो चुका था, इसी की वजह से एक महीने तक पूरे तरीके से चैनल पे हम एब्सेंट थे। लेकिन अब कभी ना, देख लो टनाटन है, ठीक है, मशीन पूरा फिट है मेरा भी, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो इस प्रकार से बन जाता है हमारा सेल। क्या किस चीज का निर्माण होता है अब? सेल। इसी चट्टानवा का नाम हम लोग दिए हुए हैं, देखिए सेल। सेल को इंग्लिश में बोला जाता है रोक। क्या बोलते हैं? रोक। इसी का दूसरा नाम है चट्टान, इसी को बोलते हैं हम लोग पत्थर, ठीक है, बहुत सारा नाम है इसका। जैसे मान लीजिए कि हम पृथ्वी का संरचना गोल होता तो नहीं है, पृथ्वी का संरचना क्या है सवाल बताइएगा, लिख लीजिएगा। पृथ्वी की संरचना जियोडियल होता है बाबू, जानिए ना, इसका मतलब होता है अनियमित आकृति है पृथ्वी का, फिक्स आकृति नहीं है। अभी भी गोला पृथ्वी नहीं है, कोई भी चीज़ गोला नहीं है, लेकिन दूर से देखते हैं तो गोला लगेगा, क्योंकि पृथ्वी तो घूमती है, ऐसा थोड़ा है। पृथ्वी मान लो पृथ्वी चौकोरे रहेगा भाई साहब, कोई दिक्कत नहीं, चल ऐसे ही मान लो पृथ्वी को, ये पृथ्वी है, जब ये घूमेगा तो कैसा लगेगा? राउंड फिगर लगेगा ना, गोल लगेगा, फिगर कैसा दिखेगा? राउंड दिखेगा, पूरा घूमता हुआ दिखेगा, ठीक है। लेकिन अगर ये घूमते हुए भी किसी का चक्कर लगा रहा है तब भी गोले दिखेगा, लेकिन जब पृथ्वी पर रहते हैं हम लोग तो हम लोग के गोल दिखता है? नहीं दिखता है। माउंट एवरेस्ट देखे हैं ना कितना बड़का है, 9 किलोमीटर अप्रोक्स हो जाता है, 8850 मीटर है, ठीक है, अप्रोक्स 150 मीटर कम करके 9 किलोमीटर है, इतना ऊंचा, उबड़ खाबड़। देखिए आप अपने इलाका को ही देख सकते हैं, क्या क्या वो समतल है? नहीं है, जियोडियल है। तो पृथ्वी के ऊपर में रह के, पृथ्वी पर रहकर अगर हम लोग पृथ्वी का आकार बता रहे हैं तो उसे कभी भी हम लोग गोला नहीं बताएंगे। पृथ्वी एक गोला ऐसे बाहर से देखने पर एहसास होता है कि पृथ्वी का संरचना गोल है। जैसे चांद पे जाके देखिएगा धरती को कैसा लगेगा, गोल लगेगा। दम है तो सूर्य के पास जाकर देखिएगा कैसा लगेगा। पृथ्वी से सूर्य की दूरी आपको पता है पंद्रह पंद्रह करोड़ किलोमीटर है, एंड यहाँ से चंद्रमा की दूरी 3,84,700 किलोमीटर है। इतना दूर जाकर देखिएगा तो भैया कैसे गोल नहीं लगेगा हो, पृथ्वी लगेगा ना, तो कंफर्म पृथ्वी गोल लगते लगने लगता है हम लोग के। लेकिन अगर धरती पर हम लोग रह के अगर पृथ्वी का आकार देखते हैं तो ये भैया लगता है जियोडियल, अनावश्यक अनियमित लगता है। तो कोई भी अगर पूछे धरती पर रह के कि पृथ्वी का आकार कैसा है, तो अब से गोला नहीं कहना है, संतरा के आकार का नहीं कहना है कि चपटा है, नहीं रे बुड़बक, का अनावश्यक बात, जियोडियल है, पता नहीं चलता है कहाँ है, उबड़ खाबड़ देख तुम्हारा आरी उतना बड़का है, हमारा छोटा नहीं, हमारा प्लेन है, ऐसे बात कर। जब शरीर का आकार बेलनाकार है, ये नहीं है, नाक मुंह धसल है, ऊपर उठल है, नहीं गाल मुंह धस धसल पचकल, ये सब हो सकता है। तो भैया कैसे कह सकते हैं कि किसी भी चीज़ का आकार प्लेन होता है? नहीं होता है कोई कीमत पर। चलिए, जो पृथ्वी की जो संरचना है, पृथ्वी को अगर हम बाहर से देखें, गोल माने या जो भी है, लेयर के आधार पे हम लोग देखें तो तीन प्रकार का लेयर होता है। सबसे पहले लेयर को हम लोग बोलते हैं क्रस्ट।
इसी को बोलते हैं भूपर्पट्टी। अब आप लोग के ऐसा लग रहा होगा मेरे रसगुल्लों कि ये भूपर्पट्टी लिखे ये समझ नहीं आया होगा, तो यहाँ पर तो समझ आ जाएगा ना क्रस्ट। दूसरे वाले को हम लोग बोलते हैं मेंटल। ये मेंटल माने पागलों की दुनिया। मेंटल को हम लोग बोलते हैं प्रवार, याद रहेगा। पृथ्वी के बीच वाले भाग को क्या बोलते हैं? मेंटल, और इस भाग का नाम है हिंदी में प्रवार। कोई समस्या है क्या? तीसरे वाले को हम लोग बोलते हैं कोर, इससे हिंदी में बोलते हैं क्रोड बोलना पड़ता है। समस्या है क्या? कोई समस्या है क्या? इसमें तत्वों की उपस्थिति, एक और इसका नाम है सियाल। इसका नाम क्या है? सियाल। सियाल कहने का मतलब देखिएगा चाचा जी, इस क्रस्ट में भूपर्पट्टी में सबसे ऊपरी परत, यानी कि जहां पे हमने अभी खड़ा है यहाँ पे ऊपरवा में, यहाँ पे सिलिकॉन और एल्युमिनियम हुमच के पाया जा रहा है, मतलब अत्यधिक मात्रा में। सिलिकॉन मिट्टी के रूप में, क्योंकि बालू का फॉर्मूला होता है सिलिका ऑक्साइड। उत्पत्ति के लिए सिंपल सा चीज़ है कि जैसे चट्टान था, जैसे हमने बताया ना चट्टान बना यहाँ पे, बहुत बड़ा बड़ा चट्टान सूर्य के गर्मी से अपक्षयित होगा, टूटेगा, बोल्डर बनेगा। बोल्डर बनने के बाद सिंपल सा लॉजिक है, अपने से दिमाग लगाइए, बोल्डर बनेगा, गिट्टी बनेगा, ग्रिट जिसको कहते हैं। उसके बाद क्या बनेगा, उसको भी तोड़ा जाए तो मोटका बालू बनेगा, मिश्री मिश्री जैसा बड़ा। और ही अगर तोड़ेंगे तो चीनी जैसा, आओ तोड़ेंगे तो धूल बनेगा, आओ तोड़ेंगे तो भैया परमाणु तो बनना ही है, धूलवा तो परमाणु ही ना हो गया, लेकिन वो हमें दिखता नहीं है एक गो कण उसका। फिर उसको बैठा देंगे कहीं पे तो बैठ जाएगा, पता चला एक आध दाना पानी मार दिया, सड़क के किनारे देखिएगा कितना धूल रहता है, पानी मार देगा तो धूल किस चीज़ में बदल जाता है, मिट्टी में बदल जाता है। तो यही तो मिट्टियाँ हैं ना हमारे पास। लेकिन बता दिए कि बालू में होता है सिलिका ऑक्साइड, तो एक्चुअल का तो था वो सिलिका ही ऑक्साइड, यानी कि सिलिकॉन की मात्रा और ऑक्साइड, क्योंकि O2 के रूप में है ही है धरती पर तो ऑक्साइड नहीं मिलेगा जी, ऑक्सीजन ही है तो इसीलिए पृथ्वी में नमी वमी भी पाया जाता है ऑक्सीजन के कारण, और जल मिलबे करेगा क्योंकि हाइड्रोजन है ही है यहाँ पे। सियाल में सिलिकॉन और एल्यूमिनियम दो तत्वों की अधिकता पाई जाती है, कहाँ पर? आपके भूपर्पट्टी पर। निचला भाग को बोलते हैं हम लोग मेंटल, निचला भाग में क्या बोलते हैं इसको? मेंटल। और निचला भाग मेंटल का नाम है सीमा। क्या नाम है? सीमा। अब इसका नाम कुछ और है लेकिन हम लोग सीमा बोलेंगे, क्यों? क्योंकि सिलिकॉन तो भैया एकरों में पाया जाएगा, का अंदरवा में मिट्टी नहीं होगा, ऊपर में थोड़े ना हम लोग कवर कर दिया है पूरी तरीके से, सिलिकॉन होगा। दूसरी चीज मैग्नीशियम पाया जाएगा, ई एम ए हम लोग नामुआ दिए हैं ताकि नामुआ पढ़ने में बढ़िया लगे। सीमा, सीमेज पढ़ोगे इसको, जी लगा देंगे तो सीमक पढ़ना पड़ेगा, कैसे पढ़ाएगा, पढ़े भी नहीं करेगा, कुछ नहीं उच्चारण हो पाएगा, तो पढ़ना पड़ेगा सीमा, तो एम ए से मैग्नीशियम बोलना है, ठीक है। तो यहाँ पे दो तत्वों की आवश्यकता है, पहला सिलिकॉन, दूसरा मैग्नीशियम। तीसरा जो है भैया लास्ट वाला बहुत कठोर है, अत्यंत कठोर है, सुपर कठोर, यहाँ पर पाया जाता है नीफे, इसका नाम है, क्या नाम है? नीफे, मतलब यहाँ पर निकेल है, एक अलग प्रकार के एलिमेंट्स है जो कि निहारिका में नहीं था, ये बाद में आया। कहाँ पे आया? बाद में आया। और एफ ई से फेरस होबे करता है, बाकी सब तत्व यहाँ पे है ही है। तो पूरे पृथ्वी में ये सब तत्वों की अत्यंत उपलब्धियां है, आज भी है।
समझ में आया? और ये सभी तत्व आज भी इस दुनिया में हैं। इस पूरे पृथ्वी पर अभी तक टोटल ज्ञात तत्व जो हैं टोटल 118 एलिमेंट्स हैं, जिसमें से 92 नेचुरल एलिमेंट्स हैं एंड 26 ये जो हैं आर्टिफिशियल एलिमेंट्स हैं, यानी कि इसका डिस्कवरी इंसानों ने किया है या किसी किसी का आविष्कार, ठीक है, ये भी इंसानों ने किया है। पृथ्वी पर बहुत सारी चीज़ों के बारे में हमारा रिसर्च खोज हो चुका है, ठीक है। और geology के अंतर्गत अब आपको विस्तार समझ में आ रहा होगा कितना डीपली हम लोग जा रहे हैं। अभी तक जितना भी ऑब्जेक्टिव है ये सारे ऑब्जेक्टिव हम पूछेंगे, एक फाइनल वीडियो लाएंगे एंड लाइव आएंगे। अब आप लोग एकदम रेडी हो जाइए एंड डेली के डेली एकदम क्लासेस में उपस्थित होइए और डेली का डेली हमारा क्लास चलेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।